वैलेंटाइन डे वीक की शुरुआत हो चुकी है। साल का सबसे रोमांटिक सप्ताह फरवरी महीने में आता है। इस महीने में सात दिन आशिकों के होते हैं। प्यार करने वाले अपने क्रश दोस्त से प्यार का इजहार करते हैं। इस इजहार मोहब्बत की चरण दर चरण स्टेप का आखिरी दिन परिणाम का होता है। चौदह फरवरी को प्रेमी जोड़ा मिलकर इस खास दिन को मनाते हैं। वैलेंटाइन सप्ताह के पहले दिन Rose Day होता है। Rose Day यानी गुलाब वाला दिन। Rose Day के पहले से ही बाजारों में रौनक दिखने लगती है। अलग अलग तरह के गुलाब के फूल बाजारों में बिकने लगे हैं। आशिक अपने चाहने वालों को गुलाब देकर अपने दिल की बात कहते हैं। हर रंग के गुलाब के अलग मायने होते हैं। आज Rose Day है। प्रेमी जोड़ों के लिए Rose Day काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि Rose Day क्यों मनाया जाता है? Rose Day का इतिहास क्या है? प्रेमियों के बीच Rose Day क्यों खास है? दरअसल गुलाब को प्रेम का प्रतीक माना जाता है। लाल रंग का गुलाब आपके दिल में छिपे इश्क को जाहिर करता है। आशिक लाल रंग का गुलाब देकर अपने प्यार का इजहार करते हैं। ऐसे में अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो एक लाल गुलाब बिना कुछ कहे आपके प्यार को जाहिर कर सकता है। Rose Day का इतिहास। गुलाब को भावनाएं प्रकट करने के प्रतीक के तौर पर देखा जाता है। Rose Day से जुड़ी एक कहानी भी है। माना जाता है कि मुगल बेगम नूरजहां को लाल गुलाब बहुत पसंद था। नूरजहां को खुश करने के लिए उनके पति रोजाना एक टन ताजे गुलाब के फूल उनके महल भिजवाते थे। नूरजहां जहांगीर की बेगम थी। वहीं एक और कहानी भी है कि महारानी विक्टोरिया के दौर में लोग अपनी भावनाओं जताने के लिए गुलाब के फूल एक दूसरे को देते थे। तब से इस परंपरा की शुरुआत हुई। गुलाब के रंग का मतलब लाल का गुलाब प्रेम का इजहार, गुलाबी गुलाब दोस्ती को महत्वपूर्ण मानते हैं, पीला गुलाब दोस्ती करना चाहते हैं, नारंगी गुलाब किसी को पसंद करते हैं और सफ़ेद गुलाब माफ़ी मांगना चाहते हैं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।